नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अंजलि पासवान। आप देख रहे हैं Uttarakhand live news. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
दिक्कत आई।
नैनीताल उधम सिंह नगर में सांसद अजय भट्ट ने कहा कि विस्थापन के चलते जमरानी बाँध निर्माण कार्य में देरी हो रही है। उन्होंने कहा कि बिना स्थापन व हुए आधुनिक सांसद होते हुए भी बाँध का काम आगे नहीं बढ़ पाएगा। सांसद ने उम्मीद जताई है कि विस्थापन कार्य जल्द ही पूर्ण किया जाएगा। सांसद अजय भट्ट के मुताबिक एडीबी की टीम को भी जमरानी आना था, लेकिन कोविड की वजह से वह टीम नहीं आ पाई।
की वजह से परेशानी आई है, वरना तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसमें एडीबी की जो टीम ने आना था वो आने में विलंब हो गया है, क्योंकि बाहर से वो नहीं आ पा रहे हैं कोविड की वजह से, इसलिए थोड़ा दिक्कत आई है। प्रोग्रेस में है, सारी तो स्वीकृतियाँ मिल गई हमको, जो थोड़ी आर्थिक तौर से मिलनी थी उसके दूसरे रिसोर्सेज पर भी हमने विचार किया है। मैंने प्रधानमंत्री जी को इस मामले में अलग से पत्र भी लिखा है, जल जल संसाधन मंत्री जी को भी अवगत कराया है कि सारी चीजें हो गई हैं। और थोड़ी परेशानी ये आ रही है उसमें कि अभी तक हम लोग विस्थापन नहीं कर पा रहे हैं। सारे संसाधन होते हुए भी बिना विस्थापन के काम चालू नहीं हो सकता है, क्योंकि लोगों का भावात्मक एक लगाव होता है, भावनाओं में लोग अपना गाँव छोड़ना नहीं चाहते हैं, तो उनको सारी सुख सुविधाएँ और अच्छे रेट की जमीन दूसरी जगह पर हम लोग दे पाएँ, वैसी ही इसका प्रयास हो रहा है। खोजबीन जारी है। मैं समझता हूँ इधर भी एडमिनिस्ट्रेशन और सिंचाई विभाग बहुत तेजी से काम कर रहे हैं, जल्दी हमारी उपलब्धि होगी। वो बनना तो है ही, डैम में थोड़ी देर जरूर हो रही है, जो 40-50 साल से रुका था, अब तो सारी उसके हर्डल्स हमने दूर कर लिए हैं, तो कोई चिंता का विषय।
नगर निगम में तेईसवें स्थापना दिवस पर आज मेयर सुनील गामा ने पत्रकार वार्ता में उपलब्धियाँ गिनवाई। मेयर ने जानकारी देते हुए बताया कि जिन उद्देश्यों के लिए नगर निगम बनाए थे उन उद्देश्यों को लेकर नगर निगम बढ़ रहा है। शहर के विकास के साथ लाइट, सफाई व्यवस्था और स्मार्ट सिटी के कार्यों को आगे बढ़ाया जा रहा है। मेयर ने बताया कि 26 जनवरी की परेड परेड ग्राउंड में हो सकती है। इसी तैयारी के साथ स्मार्ट सिटी के कार्य कराए जा रहे हैं। वहीं पलटन बाजार में ब्लॉक व्यवस्था कर कार्य कराए जा रहे हैं ताकि दुकानदारों और लोगों को असुविधा न हो। उत्तराखंड के थानों में बाल अपराधियों के लिए बाल सुधार गृह बनाए जाने हैं। इसकी शुरुआत देहरादून के डालनवाला थाने से कर दी गई है। डालनवाला थाने में बाल सुधार गृह बनकर तैयार हो गया है। यहाँ बाल अपराधियों से अनुकूल माहौल तैयार किया गया है। थाने में बाल अपराधियों की काउंसलिंग के लिए पुलिस के साथ बाल आयोग की टीम भी मौजूद रहेगी। बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष उषा नेगी ने बताया कि ऐसे अपराधी जो छोटे हैं और उनके लिए थानों में अलग से बाल सुधार गृह बनाए जाने हैं, जहां पर उनकी काउंसलिंग, मेडिकल और उनसे पूछताछ आदि की जाएगी। थानों में अलग से बाल सुधार गृह बनाए जाने का उद्देश्य ऐसे बच्चों के लिए है जो जाने अनजाने में अपराध की दिशा में आ गए हों और उनको सुधार कर वापस शिक्षा की ओर मुख्य धारा पर जोड़ा जा सके।
जनपद पिथौरागढ़ की धारचूला तहसील के बजानी लोक के ग्रामीणों ने उप जिलाधिकारी धारचूला के कार्यालय पहुंचकर निर्माणाधीन पेयजल लाइन का कार्य पूरा नहीं होने से पानी की आपूर्ति न होने पर प्रदर्शन किया और ज्ञापन सौंपा। बता दें कि बीते 28 जुलाई को बादल फटने से धारचूला मुनस्यारी में काफी तबाही हुई थी, जिसके चलते रास्ते मकान पेयजल योजना पर सब आपदा के भेंट चढ़ गए थे। लेकिन छह महीने बीत जाने के बाद भी हालत तस की मस है, जहां माननीय मुख्यमंत्री द्वारा जी कहा गया था कि जल मिशन के तहत एक रुपए पानी के कनेक्शन लगाए जाने की बात कही जा रही थी, तो वहीं दूसरी ओर कालिका बजानी के साथ ही धारचूला की जनता पेयजल की समस्या से जूझ रही है। अभी के लिए बस इतना ही काफी। बने रहिए Uttarakhand live news के साथ।